नमस्कार दोस्तों मैं हूँ S.P. Singh और आप देख रहे हैं Special Child Belfer Organization का YouTube चैनल आज की ये वीडियो हमारे उन समी साथियों के लिए है जो पढ़ लिखने के बाद 10-15 साल उन्होंने अच्छी खासी पढ़ाई की लेकिन आज तक कहीं पर उन्हें अच्छी नौकरी नहीं मिली तमाम सरकारी नौकरियों के फॉरम बनने में 1-1-2-2-1-15-500 रुपे खर्च कर दिये लेकिन फिर भी उनको नौकरी नहीं मिली तमाम इंटर्वू देने में उन्होंने हजारों रुपे खर्च किये लेकिन नौकरी नहीं मिली किसी भी प्राइविट कंपनी के चक्कर लगा-लगा के परिसान है हरते नया रिजुमें बनाते हैं लेकिन नौकरी नहीं मिली तो आज ऐसे लोगों को पक्का नौकरी मिलने बाली है तो इसके लिए आप खुस हो जाएगे और अगर आप बाकरी चाहते हैं कि आपको नौकरी की जरूरत है तो अब आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है हजारों फोरम भरने की या कहीं पर इंट्रूम देने जाने की या फिर किसी प्राइविट कंपनी के चक्कर लगाने की आपको जो नौकरी मिले के उसके लिए केवल आपको अपना फोरम भरना है और आज से भी आपकी नौकरी स्टार्ट सैलरी आपको 60,000 रुपे महीने मिले हो सकता है आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा हो लेकिन जिन लोगों को विश्वास नहीं है वो लोग मेरे से ये चीज गारेंटी से लिखवा के ले सकते हैं कि जितना काम में आपको बताऊंगा उतना ही काम अगर आप करते हैं तो आपको कम से कम 60,000 रुपे महीने मिलेगा ही मिलेगा अब ये नौकरी आपको देगा कौन यह नौकरी आपको इस संस्ता में मिलेगी यानि special child welfare organization में मिलेगी यह संस्ता एक NGO है यानि non-government organization non-government organization के लिए कहते हैं यह एक समाज से भी संस्ता है तो यह लोगों को जो नौकरी देती है उन लोगों को काम क्या करना है उन लोगों को भी समाज की सेवा ही करनी है जैसे मारे के चलो हमारे साथ कोई परेशानी है आज हम बिरुजगार हैं आज आप बिरुजगार हैं आज मैं आपकी यह सहता कर रहा हूं कि आपको मैं इस NGO में नौकरी दिलवा रहा हूं जिससे आपको भी 64 पे महीने मिलना सुनू हो जाए तो यह एक समाज सेवा होई अलग अलग NGO अलग अलग मुद्दों पर काम करते हैं हमारा यह NGO बिरुजगार लोगों के लिए काम करता है बिरुजगार लोगों को नौकरी देना ही इस NGO का एक मात्र काम है तो जितने भी बिरुजगार लोग हैं उन सरी को आपको इस NGO में नौकरी दिलवानी है और नौकरी दिलवाने का ही आपको 60,000 रुपे महीने मिलेगा आप इसमें 60,000 रुपे ही नहीं उससे भी जादा कमा सकते हो ये डिपेंड इस वाद पर करता है कि आप इसमें कैसा काम करते है काम करने के लिए आपको काम सीखना भी पड़ेगा तब भी आपके समझ में आएगा तो जिल लोगों को भी 60,000 की महीने चाहिए यानि उन्हें एक अच्छी नौकरी की तलास है तो बो लोग सबसे पहले अपना नौकरी का फॉरम बढ़े उसके बाद उनको ट्रैनिंग लेनी है उसके बाद उन्हें काम करना है और उसके बाद उन्हें हर मईने पैसा मिलेगा फॉरम बढ़ने के लिए आपको ये उपर वेबसाइट देख रहे होंगे splcash.com इस वेबसाइट पर जाकर आपको अपना फॉरम बढ़ना है ये फॉरम ऑनलाइन ही बढ़ जाएगा फॉरम बढ़ने का लिएक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है उसे किलिक करके भी आप डारेक्ट अपना फॉरम बढ़ सकते हैं फॉरम बढ़ने में यहां पर 800 रुपे आपका फीस लगता है ये आपके फॉरम बढ़ने का खर्चा है कोई आप संस्ता को पैसा नहीं दे रहे हैं और नहीं इस चैनल को जो टीम आपका फॉरम कंप्लीट करके संस्ता तक पहुँचाती है वो 40 लोगों की टीम है जो आपके फॉरम बढ़ने का काम करती है उन सभी लोगों को ये 800 रुपे जाता है जो आपके फॉरम बढ़ने का है जैसे आप किसी सरकारी नौकरी के लिए फॉरम बढ़ते हैं तब भी वहां फॉरम फीस लगती है तो वो ऐसा नहीं है कि सरकार उस फीस को लेती है वो फीस उन लोगों के पास जाती है जो लोग आपके फॉरम को बढ़ने का प्रोसेस कम्प्लीट करते हैं लेकिन हमारी जो संस्ता है इसकी अच्छी बात ये है कि आपका जो फॉरम बढ़ने का 800 रुपे है वो भी आपको वापस मिल लाता है तो यहां खर्चा जीरो है यानि एक पैसा खर्च करना ही नहीं है सिर्फ फॉरम बढ़ना है जो लोग आपका फॉरम बढ़ते हैं उनको आपको 800 रुपे देना है वो आपका फॉरम बढ़के आपका पुरा फायल बना के संस्था के पास पहुंचा देंगे और संस्था की तरफ से 800 रुपे आपके एकाउंट में आ जाएगे आपका एकाउंट कौन सा जब आप इस SPL Cash.com वेबसाइट पर रेस्टेशन करते हैं तो यहां पर आपका एक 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 एकाउंट भी बनता है उस एकाउंट में जो भी आप कामरी संस्था के साथ करते हैं उसका पैसा आता है तो जैसे ही आपके डॉकुमेंट संस्था के पास पहुंचते हैं आपका एकाउंट एक्टिवेट होता है आपके account में संच्था की तरब से 800 रुपे आपको दे दिया जाएगा तो यानि जो पैस आपने फॉरम बनने वाले लोगों को दिया 800 रुपे वो आप ही के खाते में जमा हो जाता है उसके बाद क्या है? मैंने आपको बताया जैसे मैंने आपको बताया कि ये संच्था बिरुजगा लोगों को 60,000 रुपे महीने देती है हमारे आसपास कितने बिरुजगा लोग नहीं होगे कितने ऐसे लोग नहीं होगे जो घर बैठे काम करना चाते हो या मॉबाइल से काम करना चाते हो 50-60,000 रुपे महीने कमाना चाते हो तो मैंने ये तो आपको पहले बता ही दिया है कि यहां पैसा तो खर्च होता ही नहीं है आपने फॉरम बने में भी जो 800 रुपे खर्च किया है वो भी आप दीको बापस मिल जाता है आप दीके बॉलेट में जमा लेता है अब आपको शुरुआत में क्या करना है आपको इस चैनल की एके करके एक तो वीडियो देखनी है जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे साथ कोई भी व्यक्ति काम कर सकता है जब आप इस चैनल की वीडियो देखेंगे तो आपको ऐसे ऐसे लोगों की वीडियो मिलेगी जिने आप सोच नहीं सकते के वो भी इस NGO के साथ काम कर सकते हैं क्योंकि भईया ये NGO है ये ये नहीं देखता है कि आप कितने पड़े लेके हैं या गमार हैं यहाँ पर हर उस व्यक्ति की मदद की जाती है जिसको जरूरत है चाहे उसे पैसे की जरूरत हो या पर उसे किसी अन्यसाहिता की जरूरत हो यहाँ पर करीब लोगों को उनकी बेटी की साधी करने के लिए भी NGO की तरब से 2-2 लाग रुपे मिलता है कोई बिल्जगार ब्रती अपना खुद का रोजगार खोलना चाहता है तो वो भी इस NGO से 3 लाग रुपे ले सकता है वो भी दिल्कुल फिरी में इसके अलावा जब आप इस NGO के साथ काम करेंगे तो आपको बहुत सी जानकारी मिलेंगी और आप हर दिन इस NGO से अच्छा पाइदा उठाते रहेंगे तो जिल लोगों को भी साथ लाग रुपे महीने कम से कम कमाना है तो सबसे पहले अपना रेजिटेशन कंप्लीट कर लें क्योंकि हमारे यहाँ पर होता क्या है ये चार प्रोसेस आप देख रहें इनमें आदमी ना तो रेजिटेशन करेगा ना ट्रेनिग लेगा और ना पैसे कमाने के लिए काम करेगा बस सीधा चौथे आप्सन पर आजाएगा सर ये बताईए पैसा कैसे मिरेगा मुझे तो सिर्फ पैसा चाहिए सर बस आप मुझे पैसा देदो लेकिन जो समझदाल लोग हैं जो आज साथ जार या सत्र जार पे महीने कमार हैं उन सबने सबसे पहले अपना रेजिटेशन किया जब तक आप अपना नौकरी के लिए फोरम ही नहीं बरेंगे तब तक आप नौकरी नहीं कर सकते क्योंकि हम फॉरम बनने के बाद ही उस नौकरी की तैयारी करते हैं ये बात मैंने आपको पहले ही बता दिया है इस NGO के साथ इस समाज से भी संच्टा के साथ हर बेरुजगार व्यक्ति काम कर सकता है यानि जिसको भी पैसे की ज़रूरत हो वो हर व्यक्ति पचास से साथ जान के महिले कमा सकता है उसके लिए उसको केबल एक फॉरम बदना है फॉरम बदने के लिए आपको इस SPL Cash.com वेबसाइट पर जाना होगा और अपना रेजिटेशन करना होगा रेजिटेशन का डारेक्ट लेक्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कोई भी दिक्कत परिशानी आपको आती है तो मेरा ये नमबर है 80-10-52-47 ये मेरा बार्शब नमबर है आप इस पर केबल बार्शब ही करना है दूसरी चीज़ जिन लोगों को काम करना है वो अपना रेजिटेशन पहले कम्प्लीट कर ले और अपना रेजिटेशन नमबर के साथ ही मुझे बार्शब करें क्योंकि जिन लोगों को टाइम पास करना होता है वो काम पर ध्यान ने देते हैं वो सिर्फ inquiring करने पर ज्यादा ध्यान देते हैं किसर्थ काम क्या करना है कैसे करना है कब से करना है मुझे एक वार फॉन पर बात कर लो मुझे आप reply दो तो ऐसे लोग time pass करने वाले होते हैं अगर आप time pass करने वाले हैं तो भाईया मेरे से contact ना करें अगर आपको बागे ही काम करना है तो जिल लोगों को भी समझ में आ गया हो वो सबसे पहले अपना रेश्टेशन कम्प्लीट कर ले जिससे आपका आगे का प्रोसेस चले क्योंकि जब तक किसी का फॉरम ही नहीं बरा है उसका कुछ भी होने वाला नहीं है अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे वी स्चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके वेल आटन जूर दबा दे जिससे आपको आगे आने वाली हर जानकारी समय पर ही मिलती रहे इसी के साथ मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए नमस्कार अंसन जूतर इसक्स्राइब झाल झाल झाल